दोस्तों स्वागत है आप सभी का wifistudy चैनल पर, changing the way of learning. wifistudy is a part of Unacademy. नमस्कार, जल्दी से एक बार कमेंट बॉक्स पे लिखिएगा, आवाज आ रही है आप सभी को? सात बजे के धमाकेदार सेशन में आपका स्वागत है। एक साथ हर एक एग्जाम की तैयारी इसी क्लास में हो सकती है आपकी, ठीक है। मैंने आपको बता रखा है कारण क्या है, इतने सारे आपके क्वेश्चन हो रहे हैं, है ना, तो ऑब्वियसली यार इतने सारे क्वेश्चन होंगे तो यार फायदा तो होगा ही आपको, है ना। तो जल्दी से जुड़ जाओ सारे के सारे, सात बजे एग्जैक्टली क्लास स्टार्ट होती है। शेयर करना मैक्सिमम एक बारी, एक बार स्टार्टिंग में ही शेयर कर देना सो that कि सारे जुड़ जाएं, है ना। चलिए स्टार्ट करते हैं। दोबारा एक ही चीज बताऊंगा, पच्चीस आउट ऑफ पच्चीस अटेम्प्ट करने हैं तो ये क्लास सबसे ज्यादा जरूरी, सात बजे वाली क्लास सबसे ज्यादा जरूरी। एक बार लिख दो आवाज आ रही है आपको, है ना, फिर स्टार्ट करेंगे गजब तरीके से। एक सौ बीस क्वेश्चन उठाने मस्त तरीके से, ताबड़तोड़ क्वेश्चन सारे के सारे। चलिए यस सर, चलो जी फिर स्टार्ट करते हैं। सारी क्लासेस देखिए, इंडियन पॉलिटी यूट्यूब पे सर्च करना आपकी जिम्मेदारी अगर आप थ्योरी पढ़ना चाहते हैं तो। साथ के साथ Unacademy कॉम्बैक्ट आपके लिए अवेलेबल है, संडे को बारह बजे refer code live Aman use करना और जुड़ना है स्कॉलरशिप के लिए। करंट अफेयर वर्ल्ड अफेयर्स पे मुझसे अगर करंट अफेयर पढ़ने हैं तो आप वर्ल्ड अफेयर्स चैनल के वीडियो सेक्शन में आज ही इस क्लास के बाद चले जाना, ठीक है, और इस क्लास को जरूर देख लेना। पंद्रह मिनट से पहले मैं खत्म करा देता हूं करंट अफेयर और फुल एक्सप्लेनेशन के साथ। टेस्ट सीरीज ऐप पर अवेलेबल है, यूटिलाइज this option. लगता है कुछ भी नेगेटिव पढ़ाया गया है Unacademy के यूट्यूब चैनल पे तो आप इसको यूटिलाइज कर सकते हो। कोर्सेज सारे कंप्लीट अवेलेबल है। देखो आज फिलहाल में उनतीस तारीख, उनतीस तारीख के नए बैच, हर बैच में हर एक टीचर अवेलेबल, सब कुछ आपको एक रेफर कोड लाइव अमन से मिल जाएगा, सब कुछ आपको एक रेफर कोड लाइव अमन से मिल जाएगा। एसएससी गोल सिलेक्ट करना है, गेट ऑप्शन में क्लिक करना है, जब रेफर कोड यूज करोगे तो आपको मंथ सिलेक्ट करना। अब हम स्टार्ट कर रहे हैं एक सौ बीस क्वेश्चन। सारा ध्यान होना चाहिए कि यार कितने क्वेश्चन आपको आते हैं, कितने क्वेश्चन आपके लिए नए हैं, कितने क्वेश्चन आपको और सीखने हैं। आठ हजार क्वेश्चन हम जल्दी खत्म करते हैं इस क्लास में अगर स्पीड में आंसर करेंगे। चलिए बताइए, पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। Man of peace, man of peace से क्या याद आता है? जय जवान जय किसान, या फिर तख्तान एग्रीमेंट याद आता है, ठीक है, या फिर ऐसे व्यक्ति जिनको मरणोपरांत भारत रत्न से सम्मानित किया गया। चार चीजें याद आती है। आता क्या है आंसर? ठीक है, लाल बहादुर शास्त्री जी, ठीक है, याद रखिएगा तख्तान एग्रीमेंट, मरणोपरांत भारत रत्न से सम्मानित किया जाना, और साथ के साथ जो मैंने आपको अभी बताया है कि लाल बहादुर शास्त्री जी बहुत इंपॉर्टेंट है, आप सभी जानते हैं, जय जवान जय किसान, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं। एक ही क्वेश्चन में चार इंफॉर्मेशन इकट्ठी करनी है। ऐसे ना आपको यह भी पूछा जा सकता है कि लाल बहादुर शास्त्री जी एयरपोर्ट भी है एक, क्वेश्चन वो भी आ सकता है, लेकिन वो हम क्वेश्चन फॉर्मेट में करेंगे, ठीक है, वो हम क्वेश्चन फॉर्मेट में करेंगे। गुरु शिखर पीक बड़ा प्यारा क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे बड़ा आसान दे रखा है, ठीक है, कि भाई गुरु शिखर पीक कहां पे है, तो आप आंसर लगाते हो राजस्थान, नो इशू, बड़ा आसान क्वेश्चन। आपसे कहा जाए कि अरावली की अरावली की सबसे हाईएस्ट पीक कौन सी है, तो आप आंसर क्या लगाते हो कि अरावली की सबसे हाईएस्ट पीक कौन सी है, तो आंसर क्या है बेटा? पीडीएफ की टेंशन क्यों लेते हो, पहले क्लास पूरी देखो ना, है ना, क्लास पे फोकस करो, पीडीएफ की टेंशन ना लिया करो, पीडीएफ मिल जाएगी आपको, पीडीएफ की टेंशन ना लो। अभी पहले क्लास तो दो, अभी तो एक घंटा पढ़ना है, 120 क्वेश्चन करने हैं अभी। अरावली हिल्स की हाईएस्ट पीक कौन सी है? गुरु शिखर, आप सभी जानते हैं, ये भी पता है। अच्छा सवाल एक और आता है कि एग्जैक्टली इसका आंसर क्या होगा? राजस्थान। भाई आपको राजस्थान ऑप्शन में नहीं दिया और आपको पूछा गया राजस्थान के कौन से हिस्से में है गुरु शिखर पीक। यहां पे खेल होता है बेटा, याद रखना, गुरु शिखर ना माउंट आबू में, माउंट आबू के पास पड़ता है बेटा, याद रखना, माउंट आबू के पास पड़ता है गुरु शिखर। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये ऐसे भी आ चुका है, ऑप्शन में राजस्थान नहीं था, माउंट आबू दे रखा था, ठीक है, यहीं पे क्वेश्चन गलत होगा, यहीं पे आपको दिमाग में रखना, ये क्वेश्चन आ सकता है। चलो एक और देखो, भागलपुर है बिहार में, कह रहा है नदी बताओ कौन सी है। अच्छा जी, ज्यादातर जो बिहार के शहर है ना वो गंगा नदी के किनारे हैं, ज्यादातर शहर जो है गंगा नदी के किनारे हैं। जैसे कुछ शहर जमुना नदी के किनारे, कुछ मतलब जमुना नदी के किनारे तो इतना है नहीं, गोमती और गंगा नदी बहुत इंपॉर्टेंट है ना। आप बताओ इसमें से कौन सा आंसर है बेटा? आंसर है गंगा नदी। ज्यादातर शहर, जैसे अगर मैं एग्जाम्पल के तौर पे कहूं पटना, पटना किसके किनारे है भाई? सेम है गंगा नदी के किनारे, सेम है गंगा नदी के किनारे। ज्यादातर शहर ना बिहार के गंगा नदी के किनारे ही हैं बेटा, ठीक है। बहुत रेयर हैं जो कई आगे पीछे होंगे, कुछ हुगली के किनारे भी हैं, है ना, रेयर में से। चलो एक और क्वेश्चन देखो, बताओ इस क्वेश्चन का, कंचनजंगा नाम से ही खत्म होता है क्वेश्चन यार। कंचनजंगा देखा है हमने, सुना है सिक्किम में है, ये सिक्किम में है। कंचनजंगा की जो पहाड़ी है भारत की सबसे हाईएस्ट पीक जिसे हम मानते हैं, ठीक है, in undisputed area, in undisputed area हम सिक्किम ही मानते हैं ना बेटा। यहाँ पे ये क्लास ऐसी है कि एक बार स्टार्ट कर दिया सात बजे, नौ बजे तक हमें इतने क्वेश्चन करने हैं कि मतलब आपकी प्रिपरेशन चार से पांच दिन में पूरी हो जाए क्वेश्चंस की जो होती है, ठीक है, इतने क्वेश्चन करें, है ना। तो आंसर इसका सिक्किम है, कोई ज्यादा मुश्किल क्वेश्चन नहीं है। कंचनजंगा पूछे जाए सिक्किम है, कंचनजंगा नेशनल पार्क पूछा जाए सिक्किम है, तो क्वेश्चन आपके लिए आसान है। एक और क्वेश्चन देखो, बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। शेयर करना बेटा, फिजी आज का कैपिटल आज का करेंसी, जल्दी से बताएगा। रोज मैं कोई देश करा रहा हूं, एक नहीं तीन चार, क्योंकि क्वेश्चन बहुत सारे तो तीन चार हो जाते हैं आराम से, ठीक है। बताओ इस क्वेश्चन का आंसर, फिजी जो शहर है उसका कैपिटल और करेंसी क्या है? बताओ फिजी शहर का कैपिटल और करेंसी क्या है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है?
है ना बेटा, जो याद नहीं रहता ना वो बार बार रिवाइज करके याद होगा, है ना। चलो आसान है, फिजी। अब ये भी याद रखना, फिजी ऐसा नहीं है कि कोई ज्यादा बड़ा दूर का देश है, अपना जान पहचान के देशों में से एक माना जाता है, ठीक है। सूवा इसकी कैपिटल है, डॉलर इसकी करेंसी है, ठीक है। सूबा इसकी कैपिटल है, डॉलर इसकी करेंसी है। जैसे अगर मैं बात करूं एथेंस, एथेंस किसके लिए फेमस है आप सभी जानते हैं, ग्रीस, ठीक है, बहुत फेमस, ओलंपिक से संबंधित है तो इसलिए फेमस है। एथेंस तो ओलंपिक से संबंधित है, ठीक है, इसलिए फेमस है क्योंकि जो नेशन ऑफ परेड होती है ना ओलंपिक्स में, वो सबसे पहले करता है, इसलिए इस पे क्वेश्चन आया। नेशन ऑफ परेड का क्वेश्चन भी आ सकता है कि ओलंपिक्स में नेशन ऑफ परेड में कौन सा देश सबसे आगे रहता है, क्वेश्चन आ सकता है। सुनो दोबारा, ओलंपिक्स में नेशन ऑफ परेड में कौन सा देश सबसे आगे रहता है, याद रखना, क्वेश्चन आते हैं। यूरोपियन इन्वेस्टमेंट बैंक के हेडक्वार्टर कहां पे हैं, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। पार्टिसिपेट करो, मैक्सिमम शेयर करो, जल्दी से बताओ आंसर क्या है, जल्दी से बताओ आंसर क्या है। यूरोपियन इन्वेस्टमेंट, हर तरीके का क्वेश्चन है भाई। स्टैटिक जीके जितना हो सकता है ना दुनिया भर में कवर, मैं इस सात बजे वाली क्लास में कवर कराता हूं। आप डेली जुड़ते हो सात बजे, आपको पता होगा कि wifistudy की ये क्लास कितनी ज्यादा जरूरी है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? यूरोपियन इन्वेस्टमेंट बैंक जो है लग्जमबर्ग, बड़ा प्यारा देश, मतलब कह सकते हैं, मतलब शहर बहुत प्यारा है लग्जमबर्ग में, मतलब समझ रहे हो। तो बड़ा आसान भी क्वेश्चन है, कोई ज्यादा मुश्किल। जैसे अगर मैं बात करूं मनीला फिलीपींस में किसके हैं, कोई बताएगा, है ना, बताओ मनीला फिलीपींस में किसके हैं? क्या एशियन डेवलपमेंट बैंक के हैं? क्या एशियन डेवलपमेंट बैंक के हैं? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। क्या एशियन डेवलपमेंट बैंक के? हाँ या ना, खुद बताइएगा। मनीला फिलीपींस में क्या इसके हेडक्वार्टर हैं? ठीक है, एशियन डेवलपमेंट बैंक के हेडक्वार्टर, यस और नो का कमेंट आना चाहिए अभी, ठीक है, यस और नो का कमेंट। अगर मैं इधर बोलूं शंघाई चाइना, क्या न्यू डेवलपमेंट बैंक के हैं? न्यू डेवलपमेंट बैंक, ये सब इंफॉर्मेशन आपको है। यही सब छोटी छोटी बातें आएंगी कि भैया न्यू डेवलपमेंट बैंक के हेडक्वार्टर कहां पे है, एशियन डेवलपमेंट बैंक के हेडक्वार्टर कहां पे है, और ये यूरोपियन इन्वेस्टमेंट बैंक के हेडक्वार्टर कहां पे, ये सब चीजें बहुत पूछे जाने वाली हैं, ठीक है, याद रखना, ये सब चीजें बहुत पूछे जाने वाली हैं, ठीक है, याद रखें, ठीक है। चलिए, अरे हाँ भाई है तो भाई होना भी चाहिए। धाप फोक डांस है कहाँ का, जल्दी से बताएगा। धाप कहाँ का फोक डांस है, जल्दी से बताएगा, ठीक है। बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। सर ये क्लास किसके लिए है? बेटा ये क्लास जीके के लिए। अब आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर लो, जीके के लिए ये क्लास सात बजे डेली होती है, ठीक है। अब बताओ कौन सी स्टेट का फोक डांस है, है ना, बताओ आंसर है इस क्वेश्चन का, कौन सी स्टेट का फोक डांस है? तो ये उड़ीसा का फोक डांस है। कहाँ का? उड़ीसा का फोक डांस है। उड़ीसा के नेशनल पार्क में सबसे इंपॉर्टेंट है सिंपलीपल, ठीक है, सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट, बार बार पूछा जाता है, ठीक है। भीतरकनिका, ठीक है, ये सब चीजें ना आती रहती है, ये सब चीजें हमें पता होनी चाहिए, हमें रिवाइज करनी है बेटा, ठीक है, कि हरियाणा का फोक डांस क्या है, झूमर कहाँ का फोक डांस है, ठीक है, मणिपुर से संबंधित कौन सा फोक डांस है, मध्य प्रदेश के कौन से फोक डांस है, मध्य प्रदेश में कौन सा नेशनल पार्क है, पन्ना नेशनल पार्क कहां पे। मैं इतने सारे वर्ड आपके सामने क्यों बोल रहा हूं कि आपको खुद को महसूस हो कि यार आता है कि नहीं आता है, ठीक है। नहीं आता है तो आप पढ़ोगे, ठीक है, नहीं आएगा तो। सिल्वर रेवोल्यूशन किससे संबंधित है? बड़ा आसान क्वेश्चन, बहुत बेसिक है। व्हाइट रेवोल्यूशन, ब्लू रेवोल्यूशन और पिंक रेवोल्यूशन, ठीक है। तो बचता क्या है? एग, सिल्वर रेवोल्यूशन, कुछ है ही नहीं इसमें, ठीक है। याद रखिएगा व्हाइट, पिंक, ब्लू और सिल्वर सारे रेवोल्यूशन कलर के होने चाहिए आपको याद, ठीक है, है ना। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर बेटा प्रोनाउंसिएशन पे मत जाना, इस समय हम चीजों को कर रहे हैं स्पीड में। मे भी एक आधी प्रोनाउंसिएशन आपकी रह सकती है कि मैं बहुत तसल्ली से ना बोलूं, मैं अमन का अमना बोल दूं गलती से, राम का रामा बोल दूं, तो वैसे रामा सही होता है, ठीक है, एग्जैक्टली समझ लो आसान भावना को समझो इधर की आपका क्वेश्चन करेक्ट होना चाहिए बस। राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड फर्स्ट पर्सन किन्हें मिला था? सबसे पहले व्यक्ति जिन्हें राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड मिला था, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? चलो जी आंसर है बेटा, शेयर करना, आंसर है इस क्वेश्चन का, ठीक है, विश्वनाथन आनंद जी, चेस के मतलब गॉड ऑफ चेस कह सकते हैं ना यार, ठीक है। विश्वनाथन आनंद जी चेस से संबंधित हैं, आप सभी जानते हैं। राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड मिला। चेस की स्थापना बेटा मैं आपको एक चीज और बता देता हूं, एक काम मैं आपको दूंगा, चेस इंडिया में खोजा गया बेटा। चेस डे किस दिन मनाया जाता है? जुलाई में मनाया जाता है। क्वेश्चन का आंसर आप बताओगे, एग्जैक्टली जुलाई मंथ में मनाया जाता है। क्वेश्चन का आंसर आप बताओगे वर्ल्ड चेस डे किस दिन मनाता है। मैंने क्वेश्चन सिंपल सा पूछा, वर्ल्ड चेस डे किस दिन मनाता है, सिंपल सा सवाल। चलो बताओ इस क्वेश्चन का आंसर। डॉक्टर साम पूर्णानंद स्टेडियम जो है, नया क्वेश्चन है, बताओ ये जो स्टेडियम है ये कहां पे, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, है ना, बड़ा प्यारा क्वेश्चन है। डॉक्टर साम पूर्णानंद स्टेडियम जो है कहां पे। अच्छा एक चीज याद रखना, कल दोपहर को दो बजे मैं wifistudy पे सभी अवार्ड्स एंड ऑनर्स बीस इक्कीस के करा दूंगा। पेपर में सबसे ज्यादा वेटेज रखते हैं अवार्ड्स एंड ऑनर्स। कल दोपहर दो बजे सीएचएसएल का पूरा पेपर के साथ अवार्ड्स एंड ऑनर्स होंगे, उसी पेपर में अवार्ड्स एंड ऑनर्स सबसे ज्यादा होंगे। भूलना मत कोई भी अवार्ड्स एंड ऑनर्स की क्लास देखना कल दोपहर दो बजे, ठीक है, special class for awards and honours. ये वाराणसी इसका आंसर है, बहुत महत्वपूर्ण सवाल। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, ठीक है, बताइए।
चलो बताओ भाई, national payment corporation of India, देखो आप बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, एनपीसीआई है भी बहुत इंपॉर्टेंट, दुनिया भर में हमारे भारत में जितनी भी जो पेमेंट्स होती हैं ना वो सब इसी से संबंधित है, ठीक है। NPCI, NPCI is umbrella organisation, बहुत इंपॉर्टेंट, कौन सी जगह पे इसके हेडक्वार्टर, बड़ा प्यारा क्वेश्चन है ना। तो बड़े प्यारे क्वेश्चन में से एक आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, मुंबई। मुंबई में बहुत सारी चीजों के हेडक्वार्टर हैं, जस्ट लाइक एसबीआई के हेडक्वार्टर हैं, जस्ट लाइक आरबीआई के हेडक्वार्टर हैं, और भी अनगिनत हेडक्वार्टर कहां पे है, मुंबई में ही है, ठीक है। नाबार्ड हो गया, एसबीआई हो गया, एस आरबीआई, एनपीसीआई, मुंबई के जितने भी ऑर्गेनाइजेशन है। जैसे अगर मैं कहूँ ना लखनऊ में कौन सा, आप बताओगे लखनऊ में किसके हेडक्वार्टर है, बताएगा कोई लखनऊ में किसके हेडक्वार्टर है? माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस से संबंधित है, बताइए। माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइज, इधर इस क्लास में सात बजे एक ऐसी क्लास है, दिमाग खोल के बैठोगे तो एक घंटे में ना इतना कुछ पढ़ोगे जो पूरे दिन में कभी नहीं पढ़ा, लेकिन एक्टिव माइंड चाहिए। बताओ भाई लखनऊ में किसके हेडक्वार्टर है, माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस से संबंधित है, जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है बताइए। सिडबी के हेडक्वार्टर, प्रकाश का answer SIDBI, small industrial development bank of India, small industrial development bank of India, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। चलो एक और क्वेश्चन देखो, बताओ international council for exploration of sea, बताओ भाई सी के लिए एक्सप्लोरेशन काउंसिल जो है, इंटरनेशनल काउंसिल एक्सप्लोरेशन जो है वो कहां पर लोकेटेड है, हेडक्वार्टर। ये बहुत आते हैं, आप देखो ना 25 क्वेश्चन में यार आप 15 से प्लस पर क्वेश्चन तो यही होंगे, यही पोर्शन होगा जो मैं आपको इधर करा रहा हूं। टॉपिक वाइज क्लास रात को 8 बजे होती है, इस क्लास के जस्ट कंटिन्यूएशन में टॉपिक होगा। आज का टॉपिक है सारे के सारे किले, जितने भी फोर्ट्स हैं सारे खत्म कराऊंगा रात को 8 बजे आज, जितने भी फोर्ट्स हैं। आंसर क्या है, कैम्पगन डेनमार्क, इसका आंसर है। बहुत प्यारा क्वेश्चन, ठीक है, कुछ ज्यादा ही प्यारा क्वेश्चन है, ठीक है। डेनमार्क बहुत चीजों से संबंधित है, ठीक है, आप सभी जानते हैं। एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, लेट्स सी. अच्छा लगे हाथ पूछूंगा क्योंकि क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। बीजिंग चाइना में कौन से बैंक के हेडक्वार्टर है, बताइए, बताइए बीजिंग चाइना में किसके हेडक्वार्टर है? मैं आपसे सीधा हाँ या ना पूछता हूं, आप बताइएगा। क्या एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक के हेडक्वार्टर बीजिंग चाइना में है? क्या एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक के हेडक्वार्टर बीजिंग चाइना में है? हाँ या ना, ठीक है, हाँ या ना, ठीक है, बस इतना बता, यस और नो, और बाकी कोई दिक्कत नहीं। एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक के हेडक्वार्टर बीजिंग चाइना में है, बताओ। मैं इसलिए पूछता हूं कि आपको इनसे ज्यादा रिवाइड होता है, ठीक है। चलो यस और नो चाहिए मुझे। ऐसे यूनाइटेड अरब एमिरेट दुबई किसके, ठीक है, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के, चलिए यस, इसके हेडक्वार्टर यहीं पे है, बीजिंग। ए से बी याद रखो बेटा, याद रखना, ए से बी याद रखो। लोनार लेक कहाँ पे है? आसान चीजें हैं, ठीक है, महाराष्ट्र में। कुछ चीजें भाई आसान होती है, कुछ चीजें मुश्किल होती हैं। हम समय आसान चीजों पे कम देंगे, मुश्किल चीजों पे थोड़ा ज्यादा देंगे, ठीक है। संगम सिटी, खैर इससे आसान क्वेश्चन नहीं हो सकता, इससे आसान आपसे आपका नाम पूछ सकता है, है ना। तो भैया आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? संगम सिटी इलाहाबाद है, तीन नदियों का मेल, ठीक है, गंगा, यमुना और सरस्वती, ठीक है। इलाहाबाद के ऊपर क्वेश्चन क्या आता है, ठीक है, इलाहाबाद के ऊपर क्वेश्चन क्या आता है जल्दी से बताइएगा, बहुत प्यारा क्वेश्चन आता है, ठीक है। एल्फर्ड पार्क का क्वेश्चन आता है, बहुत बार सुना होगा आपने, एल्फर्ड पार्क, ठीक है। बाकी आपको और चीजें भी मिलेंगी धीरे धीरे, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, नाग, अच्छा इसको आप नागिन लेक मत समझना, निगीन लेक है, बताइए कहां पे, वेयर is Nigeen lake? बेटा शेयर करो मैक्सिमम, जल्दी से शेयर करो, क्लास डेली हो रही है, क्लास डेली हो रही है, आप ही को शेयर करना है क्लास को हर जगह, ठीक है। सात बजे डेली की क्लास को आपको शेयर ही करके आना चाहिए। जैसे अगर मैं बात करूं नगीन लेक कहां पे है बताइए, कौन सी स्टेट में सिचुएटेड है, बताओ, थोड़ा सा अलग क्वेश्चन बेटा। आठ बजे जो टॉपिक वाली क्लास होती है ना, वो Unacademy पे फ्री ऑफ कॉस्ट होती है। मैं इस क्लास के एंड होने से पांच मिनट पहले लिंक लगा दूंगा। टॉपिक रोज होता है, हर दिन बच्चे इधर पढ़ के टॉपिक पढ़ते हैं, उन्हीं बच्चों को सफलता मिलेगी जो इधर पढ़ने के बाद टॉपिक पढ़ेंगे, क्योंकि टॉपिक जरूरी है आपके लिए, ठीक है। नगीन लेक जम्मू कश्मीर में, ठीक है, याद रखिएगा। यूनियन टेरिटरी कौन सी? जम्मू कश्मीर, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हम क्या जानते हैं, हम सिर्फ इतना जानते हैं दल लेक कहां पे है, बस इतना, इससे आगे हमें नहीं पता है, ठीक है, इससे आगे हमें नहीं पता है भाई, याद रखो। यही सवाल आगे ना, यही खेल करेंगे, याद रखना, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है दोस्तों, यही सब चीजें सीखनी है। इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट्स फेडरेशन कहां पे लोकेटेड है, जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट्स फेडरेशन कहां पे है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? पार्टिसिपेट करो एज द मैक्सिमम पॉसिबल जितना है पार्टिसिपेट करो। चलो जी, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, ठीक है, बड़े प्यारे क्वेश्चन में से एक आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, याद रखिएगा, ठीक है जी। म्यूनिख जर्मनी में है, ठीक है, जर्मनी में हाल फिलहाल में जर्मनी में भी बहुत दिक्कत हुई फ्लड के पानी की वजह से ना, पता ही आपको। अच्छा, बुदापेस्ट कुछ याद आ रहा है? Weight lifting, weight lifting federation जो है ना बेटा, जो वेट लिफ्टिंग फेडरेशन है, वेट लिफ्टिंग फेडरेशन जो है इसके हेडक्वार्टर कहां पे है पूछा जा सकता है। वेट लिफ्टिंग फेडरेशन के हेडक्वार्टर्स कहां पे है? बुदापेस्ट हंगरी में है। क्वेश्चन आने के चांसेस, पूरे पूरे क्वेश्चन आने के चांसेस। इधर लुसियाना पे क्वेश्चन क्या आएगा? मैं क्यों ये छोटी छोटी बातें बता रहा हूं साथ में कि यार बुदापेस्ट में ये है, लुसियाना में ये, क्योंकि मैं ये पीछे करा चुका हूं। बच्चों को रिवाइज भी होता है, बच्चों को दिमाग में भी आता है। और क्योंकि मैं आपको ये क्वेश्चन फॉर्मेट में अब नहीं कराऊंगा, एक बार जो करा दिया, जो मैंने आज इधर करा दिया वो कल नहीं होगा। आठ हजार क्वेश्चन पूरे करने हैं। लुसियाना ठीक है, इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी, इंटरनेशनल याद रखिएगा, इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी जो है, ठीक है, जो कि डिसाइड करती है कि ओलंपिक्स कहां पे होने वाले हैं, तो इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के हेडक्वार्टर लुसियाना स्विट्जरलैंड में क्वेश्चन आ सकता है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इंटरनेशनल फायर फाइटर्स डे, बताओ बेटा आंसर क्या है। अच्छा आज क्या दिवस है? आज उनतीस जुलाई है, क्या तारीख है आज, कौन सा दिन है, स्पेशली कौन सा दिन है आज, बताओ, खुद बताओ। ठीक है, आज उनतीस जुलाई है, स्पेशली कौन सा दिन है बताओ। उनतीस जुलाई को क्या ऑब्जर्व करते हैं हम? कमेंट करना एक बार, उनतीस जुलाई को क्या ऑब्जर्व करते हैं, उनतीस जुलाई को क्या ऑब्जर्व किया जाता है? ये तो खैर इंटरनेशनल फायर फाइटिंग डे हमारा हो जाएगा चार मई को है, लेकिन आज क्या है, उनतीस जुलाई को क्या होता है बताइए? क्या कुछ टाइगर से संबंधित है आज? क्या कुछ टाइगर से संबंधित है? इंटरनेशनल टाइगर डे है, ग्लोबल टाइगर डे है आज उनतीस को, ठीक है, भूलना मत, उनतीस जुलाई ग्लोबल टाइगर डे। बताइए, मेकिंग इंडिया ओसम किताब के ऑथर कौन है? कमेंट करिएगा, मेकिंग इंडिया ओसम किताब के ऑथर कौन है? ठीक है, जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। मेकिंग इंडिया ओसम किताब के ऑथर कौन है? सारी किताबें भी कवर कर रहे हैं, ठीक है, सारी किताबें भी कवर कर रहे हैं, क्योंकि यार आते तो हैं ही क्वेश्चन। चेतन भगत जैसे फेमस व्यक्ति अगर होंगे और लिख दिए होंगे कुछ, तो यार याद तो होना चाहिए। मेकिंग इंडिया ओसम किसकी है? ठीक है, चेतन भगत जी की। अनुपम खेर ने भी वैसे लिखा है एक किताब, ठीक है, वो भी फेमस है इस समय। ठीक है, चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, डेविड बेकम किस खेल से एसोसिएटेड है? इजी क्वेश्चन, बहुत ज्यादा, खिलाड़ी बड़े फेमस है, ठीक है, फुटबॉल से है, फुटबॉल। अच्छा, जैसे अभी कोपा हुआ था ना, कोपा 2021, मैं आपको कल दोपहर को दो बजे सीएचएसएल की तैयारी के बीच में आपको सारे अवार्ड्स कराऊंगा। बस मैं छोटा सा सवाल पूछ रहा हूं, कोपा 2021 फुटबॉल से संबंधित है, कौन सा देश इस समय जीता है? इस बार कौन सा देश कोपा 2021 जीता है? जल्दी से बताइएगा, खुद आंसर बताइएगा, आंसर क्या है ये आप बताओगे। अक्षरधाम नई दिल्ली में, कोई ज्यादा मुश्किल क्वेश्चन छोड़ सकते हैं। रणकपुर जैन टेम्पल कहां पे लोकेटेड है? जल्दी से बताइएगा, रणकपुर जैन टेम्पल कहां पे लोकेटेड है? इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है, सोल्व करो इस क्वेश्चन का आंसर है अर्जेंटीना जीता था। कोपा कौन जीता था? अर्जेंटीना। ये क्लास जोश भरी होनी चाहिए यार, मैं सारी क्लासेस तो कहता नहीं आने के लिए, सुबह की मैंने कोई क्लास अभी तक नहीं कहा, मैं बस एक वर्ल्ड अफेयर्स कहता हूं आने के लिए, उसके बाद सात बजे आके एक टॉपिक पढ़ो, सात बजे आके इस क्लास को पढ़ के एक टॉपिक पढ़ लो आठ बजे का, वो टॉपिक बहुत जरूरी है बस, है ना, आठ बजे का टॉपिक बहुत जरूरी है। Unacademy free of cost, Rajasthan इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिए, वर्ल्ड सोइल डे किस दिन ऑब्जर्व किया जाता है? कमेंट करिएगा, वर्ल्ड सोइल डे हम किस दिन ऑब्जर्व करते हैं? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताइएगा। When we observe world soil day, चलो बेटा आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? पांच दिसंबर इसका आंसर है। क्या है आंसर? पांच दिसंबर, ठीक है। एशोर ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? कमेंट करिए, इजी क्वेश्चन है, ठीक है। मैक्सिमम जुड़िएगा सारे के सारे, सात बजे जुड़े टाइम पे, एकदम फिक्स टाइमिंग है सात बजे। जो बच्चा अभी आ रहा है ना, अगर आप सात बजे आओ ना, आप तीस से चालीस क्वेश्चन मिस नहीं करोगे अपने, और डेली मिस नहीं करोगे तो सोच के देखो बहुत क्वेश्चन आपके छूट जाएंगे अगर सात बजे एग्जैक्टली नहीं आते। एग्जैक्टली सात बजे आया करो, टाइम सात बजे। wifistudy यूट्यूब पे सर्च करो, यूट्यूब पे सिर्फ नोटिफिकेशन का इंतजार मत करो, सीधा wifistudy सर्च करो, मेरी ही क्लास मिलेगी आपको सात बजे, ठीक है। मौलिंग नेशनल पार्क कहां पे बेटा? कमेंट करिएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। Where is Mouling national park? तो बेटा आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? आंसर है अरुणाचल प्रदेश में। अरुणाचल प्रदेश की तीन हिल्स हैं, बहुत बार क्वेश्चन आता है, मैं आपको अभी बता, तीन नहीं तो दो तो आपके लिए इंपॉर्टेंट है ही है। कौन सी दो है सुन लो। पहला है डाफला हिल्स, बहुत आता है क्वेश्चन। पहला है डाफला हिल्स, पहला क्वेश्चन डाफला हिल्स पे। दूसरा है अबोर हिल्स, कौन सा? अबोर हिल्स। ये दो हिल्स याद रखना। आजकल आपको गैरो काशी जयंती नहीं पूछेगा कोई कि भैया गैरो काशी जयंती कहां पे है, मेघालय में है, सबको पता है, कोई क्वेश्चन नहीं पूछने वाला, और अगर पूछेगा भी तो सबको आता होगा। अरुणाचल प्रदेश का याद रखना, अब डाफला और अबोर हिल्स पे क्वेश्चन आने लग गया है, ठीक है। पैटर्न चेंज हो रहे हैं, जितने पैटर्न चेंज हो रहे हैं उतना अपडेट आपको करना पड़ेगा बेटा, याद रखिएगा, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखें, पता है यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के हेडक्वार्टर कहां पे? बड़ा आसान क्वेश्चन, यूएनजीए के हेडक्वार्टर कहां पे? कमेंट करो सारे के सारे, बताओ आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, ठीक है। आप टेंशन ना लो नेगेटिव मार्किंग की, अभी पहले सोच के चलो ना कि कुछ नेगेटिव करेंगे नहीं, सब कुछ पॉजिटिव ही करेंगे, आंसर हर एक सही होगा हमारा, ठीक है। आंसर है इस क्वेश्चन न्यूयॉर्क, ठीक है। अच्छा, यूनिसेफ के भी हेडक्वार्टर यहीं पे है, यूनिसेफ के भी हेडक्वार्टर यहाँ पे ही है, आपसे पूछा जा सकता है। मैं आपको क्यों बताता हूँ हेडक्वार्टर साथ के साथ, क्योंकि इंपॉर्टेंट है। ब्रूसल में नाटो के हेडक्वार्टर है, नॉर्थ अटलांटिक ट्रिटी ऑर्गेनाइजेशन के, ठीक है, ब्रूसल में नाटो के हेडक्वार्टर है। वियना में ओपेक के भी हेडक्वार्टर है, ठीक है बेटा, वियना में ओपेक के भी हैं, यूएनडीओसी के भी हेडक्वार्टर है, ठीक है। और वियना में ही आपको क्या बोलते हैं, ओपेक हो गया, इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी के भी हेडक्वार्टर हैं। यही सब हेडक्वार्टर आपको वियना में मिलेंगे सभी के। तो हम सारे हेडक्वार्टर धीरे धीरे पढ़ रहे हैं, टॉपिक मैं कराऊंगा आपको हेडक्वार्टर का, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखते हैं इसी बात पे, टॉपिक तो होगा, साथ के साथ इंफॉर्मेशन लेना जरूरी है आपके लिए, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, वृंदावन गार्डन कहां पे? खेल हो जाता है यहाँ पे, यहां पे हो जाता है खेल और बच्चे करते हैं गलत, देखते हैं, है ना।
चलिए बताइए इसको आंसर। 120 क्वेश्चन कर ले और याद सब कुछ होगा बेटा। ऋतिक, हम जितना करेंगे ना उतना ज्यादा याद होगा। अगर आप भाई इतना ही लेके जाओगे तो यार बचेगा भी इतना ही उसमें से। अगर आप इतना लेके जाओगे ना इतना तो बचेगा, समझ रहे हो? दिस मच रिक्वायर्ड, पेपर से पहले तो इतना ही रिक्वायर्ड है, ठीक है। इत्तू से का क्या ही कर रहा है, कर्नाटका इसका आंसर है। यूपी मत लगाना गलती से भी, यूपी गलती से भी मत लगाना। वृंदावन देख के यूपी लगाते हैं बच्चे, वृंदावन देख के यूपी लगाते हैं। आंसर हंड्रेड परसेंट कर्नाटका। ठीक है, गार्डन है बेटा, वृंदावन एग्जैक्टली नहीं पूछ रहा है। दांतीवाड़ा डैम कहां पे लोकेटेड है, कौन सी स्टेट में लोकेटेड है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताएगा। वेयर इज दांतीवाड़ा लोकेटेड, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताएगा। ठीक है दोस्तों, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? गुजरात इसका आंसर है। क्या है आंसर? गुजरात इसका आंसर है। दांतीवाड़ा पे क्वेश्चन आता है, ठीक है, सब कुछ पूछा जाएगा, जो हम बता दें वो पूछा ना जाए। सात बजे जो पढ़ लिए, ये आप सात बजे ना यूट्यूब पे सीधा wifistudy करके आना स्टार्ट कर दो दस दिन सीएचएसएल के पेपर तक, यानी कि अभी भी सात दिन है, सात दिन सात बजे देखना कितना ज्यादा फायदा होगा आपको पेपर में, अश्योरिटी देता हूं इस चीज की। बस इसके बाद एक टॉपिक कर लेना, सात इंपॉर्टेंट टॉपिक लगातार करा रहा हूं, ठीक है। यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम यूनेप के जो हेडक्वार्टर हैं वो कहां पे, जल्दी से बताएगा आंसर क्या है। चलो आंसर क्या है बेटा, याद रखना नैरोबी केनिया। ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि नैरोबी में बहुत सारे, ठीक है, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी सीओपी हो चुके हैं एनवायरनमेंट से संबंधित, इसलिए ये क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है, इसलिए ये क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। चलो एक और देखूं, कोट्टायम सिटी केरला में है, कौन सी नदी के किनारे? बताइए, कोट्टायम सिटी केरला में है, कौन सी नदी के किनारे? बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। सेशन को लाइक करिएगा सारे के सारे जल्दी से और शेयर करिएगा बेटा। अभी अभी बहुत क्लास होनी है ना, ये बहुत क्वेश्चन है यार, अभी अभी सत्तर अस्सी क्वेश्चन करने हैं हमें, अभी हमें सत्तर अस्सी क्वेश्चन करने हैं अभी इसी क्लास में। बताओ कोट्टायम सिटी केरला में है, कौन सी नदी के किनारे? आंसर क्या है? चलो जी आंसर है इस क्वेश्चन का मैंचली इसका आंसर। अच्छा जैसे हमें यमुना याद आता है ना, तो हम क्या लगाते हैं, दिल्ली। हम जमुना से मथुरा भी लगा सकते हैं, ठीक है, मथुरा भी लगा सकते हैं, ठीक है, इटावा भी लगा सकते हैं, इटावा भी लगा सकते हैं, ठीक है, ये सब तो हमारा लग ही जाएगा। आगरा भी लगा सकते हैं, ठीक है, जमुना आएगा ना तो ये सब स्टेट शहर याद रखना भाई कि दिल्ली, मथुरा, इटावा, आगरा, ऐसे ना टिप्स पे होनी चाहिए चीजें आपके, जो भी चीजें आप पढ़ते हो ना टिप्स पे होनी चाहिए कि भैया हुगली जो है उसके किनारे कोलकाता शहर है, ठीक है, कोलकाता शहर है, हुगली के किनारे कोलकाता शहर है। जो चीजें मैं ऐसे याद कर रखी हुई है ना, आपको भी टिप्स पे याद हो जाएंगी इस क्लास में आके डेली बेसिस पे, क्योंकि हम बहुत क्वेश्चन उठाते हैं ना तो दिमाग में आता रहता है। पीडीएफ हमेशा मिलती है, ठीक है, पीडीएफ की टेंशन ना लो। चलो एक और क्वेश्चन देखो, तुलिहाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहां पे लोकेटेड है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है।
हाँ जी बताइए, तुलिहाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहां पे लोकेटेड है, कौन सी स्टेट में तुलिहाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट है? जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? चलो जी आंसर है इस क्वेश्चन का मणिपुर, ठीक है। अच्छा जी, जहां पे अगर पैसे ना हो, मनी ना हो तो बुरे हाल होते हैं, तुलिहाल होते हैं, बुरे हाल होते हैं, ठीक है। क्या? जहां पे मनी ना हो बुरे हाल होते हैं, तुलिहाल होते हैं, याद रखिएगा। याद कराने का तरीका है, कर सकते हो आप, ठीक है। चलो एक और क्वेश्चन देखो। अच्छा ये हो गया, कोटेम का हो गया ना, चलो छोड़ेंगे, ठीक है। बताइए सेरलुई डैम जो है, ये थोड़ा सा ना नया क्वेश्चन है, बताइए सेरलुई डैम जो है कौन सी स्टेट, बताइए सेरलुई डैम कौन सी स्टेट? बेटा वर्ल्ड अफेयर्स की क्लास कब होती है का मतलब आसान सिर्फ छोटा सा आंसर है। वर्ल्ड अफेयर के वीडियो सेक्शन में चाहे रात के 11 बजे जाके देख लेना, मेरा करंट अफेयर आज का मिल जाएगा। मैं सुबह सुबह डाल देता हूं करंट अफेयर की पूरे दिन में बच्चे को जब टाइम मिले वर्ल्ड अफेयर के वीडियो सेक्शन में जाए और 15 मिनट से भी कम की एक वीडियो को देख के पूरे दिन के करंट अफेयर कवर कर लें। या आप पे डिपेंड करता है आप कब करते हो, सुबह करो, दोपहर करो, रात करो, व्हाट्सएवर डे, ठीक है, किसी भी टाइम करो। मिजोरम इसका आंसर है। ऐसे भी क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक है, ये भी आपसे पूछा जा सकता है। जैसे इसका आंसर है कि वही वर्ल्ड टॉयलेट डे किस दिन ऑब्जर्व किया जाता है, पहले ये बताओ, ठीक है, बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, बाकी फिर मैं आपको एक इंफॉर्मेशन दूंगा, ठीक है, फिर मैं आपको एक इंफॉर्मेशन दूंगा। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? 19 नवंबर को वर्ल्ड टॉयलेट डे मनाया जाता है, ठीक है, गजब। याद रखना टॉयलेट म्यूजियम भी बनाया गया फिलहाल में, कि टॉयलेट म्यूजियम भी बनाया गया। अभी म्यूजियम बनाया गया है कि प्रमोट करने के लिए, ओपन डिफिकेशन और इन सब चीजों को रोकने के लिए, और भी बहुत सारी चीजें हैं, पर्पस अच्छा ही है। टॉयलेट म्यूजियम कहां पे बनाया गया कोई बताएगा? टॉयलेट म्यूजियम हाल फिलहाल में बनाया गया और इस पे क्वेश्चन आने के चांसेस है। दिल्ली में बनाया गया बेटा, कहां पे बनाया गया? दिल्ली में बनाया गया। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण सवाल है, पूछा जा सकता है, ठीक है, बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण सवाल है, ठीक है। चलो एक और क्वेश्चन देखिएगा। अच्छा 27 जुलाई, ठीक है, एपीजे अब्दुल कलाम जी का निधन हुआ था इस दिन। मैं इसलिए करा रहा हूं क्योंकि याद रहनी चाहिए चीजें। 27 जुलाई एपीजे अब्दुल कलाम जी का निधन हुआ था इस दिन, क्वेश्चन आ सकता है, शेयर करना बेटा सेशन को। सबसे पुराना चर्च भारत का है सेंट थॉमस चर्च। सवाल पूछा जा रहा है कि ये थॉमस चर्च कहां पे लोकेटेड है, कौन सी स्टेट में लोकेटेड है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर। बेटा Unacademy में क्लास 8 बजे होगी एग्जैक्टली, इसके क्लास के जस्ट बाद।
चलो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बेटा, याद रखना इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, केरला इसका आंसर है, ठीक है, केरला इसका आंसर है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। What is the capital of and currency of Haiti? ये जो हती देश है, खतरनाक देश है, और इसकी कैपिटल और करेंसी क्या है, जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। जुड़ जाओ भाई, जल्दी से जुड़ जाओ सारे के सारे, टाइम पे आ जाया करो एकदम, जितना लेट करोगे उतने क्वेश्चन छूटे हैं। क्वेश्चन आपके लिए सबसे ज्यादा जरूरी है, एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ना। तो सात बजे डेली टाइम पे आया करो, फिक्स wifistudy की क्लास है, ठीक है। पोर्ट ऑ प्रिंस इसका आंसर है, कैपिटल का और करेंसी का गोल्ड, ठीक है। और इतना खतरनाक देश है, यहाँ पे यूनाइटेड नेशन ना अपनी पीस कीपिंग फोर्स नहीं भेजता कि अपने जवानों की सेफ्टी खतरे में आ सकती है, और ब्लैक लिस्टेड कंट्री है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में, ठीक है। बताइए, बड़ा खतरनाक क्वेश्चन, ठीक है। बैटलिंग चिप जो है, बैटलिंग चिप कौन से स्टेट का हाईएस्ट पीक है? इंडिया का ही है, इंडिया का ही स्टेट है। थोड़ा मुश्किल क्वेश्चन, जैसे अगर आपसे पूछा जाए ना कि भैया आपको पूछा जाए कि राजस्थान का हाईएस्ट पीक कौन सा, हम कहेंगे भैया गुरु शिखर है, अरावली में आता है। ऐसे अगर इसका पूछा जाए कि बैटलिंग चिप किसका है, बैटलिंग चिप किस स्टेट का हाईएस्ट पीक है, थोड़ा सा मुश्किल क्वेश्चन, बताइए आंसर क्या है, है ना बेटा। किताब छोड़ो अभी आप ना, इस पे क्वेश्चन पे फोकस करो, ज्यादा फोकस क्वेश्चन पे, प्रैक्टिस पे। आंसर है त्रिपुरा की। कहाँ के हाईएस्ट पीक है बेटा? त्रिपुरा के हाईएस्ट पीक का। बहुत प्यारा क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। चलो एक और क्वेश्चन देखो, जोरहाट एयरपोर्ट डोमेस्टिक एयरपोर्ट है कौन सी स्टेट का? कोई कहेगा सर डोमेस्टिक एयरपोर्ट क्यों करा रहे हो? बेटा आने को आएंगे, फेमस नाम है जोरहाट, इसलिए आ सकता है। वैसे तो इंटरनेशनल एयरपोर्ट बहुत पूछे जाते हैं, लेकिन डोमेस्टिक एयरपोर्ट भी आ सकता है। कल दोपहर को मैं दोपहर को दो बजे wifistudy पे स्पेशली अवार्ड्स एंड ऑनर्स का क्लास कराऊंगा, जरूर देख लेना, स्पेशल क्लास होगी, सात बजे तो होगी होगी, स्पेशली बच्चों को अवार्ड्स एंड ऑनर्स का क्लास कराना है। आसाम इसका आंसर है। चलो एक और क्वेश्चन देखो, बताओ doctor Shyam Prasad Mukherjee indoor stadium कहां पे लोकेटेड है? जल्दी से बताएगा ये स्टेडियम कहां पे लोकेटेड है, बड़े प्यारे क्वेश्चन में से एक। चलो जी आंसर क्या है बेटा, याद रखना है इस क्वेश्चन का, doctor Shyam Prasad Mukherjee indoor stadium कहां पे? गोवा में है। अच्छा क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है, ठीक है, है ना। एक और क्वेश्चन देखिएगा, ब्लैक रेवोल्यूशन। अभी हम ना कर लिए थे ये सब चीजें ना, जैसे अगर मैं बात करूं लेदर किससे संबंधित है, ब्राउन, ठीक है, ब्राउन, फर्टिलाइजर भी हो गया है ना, ऐसे ही बच गया क्या, पेट्रोल बच गया। ब्लैक रेवोल्यूशन होता है क्या, पेट्रोल ब्लैक रेवोल्यूशन से संबंधित है, ठीक है, है ना। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कमेंट करिएगा। ये रेफर कोड है लाइव अमन, जब भी आप प्लस कोर्सेज में जुड़ना चाहो, वन शॉट सॉल्यूशन, हर एक ऑफर्स, हर एक डिस्काउंट लेने का, सीधा हैवर रेफरल कोड में लगा दो, लाइव अमन काम आ जाएगा आपके। Where is the headquarter of IndusInd bank? IndusInd bank के हेडक्वार्टर कहां पे है, जल्दी से बताइएगा। Where is the headquarter of IndusInd bank, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, सोल्व करो जल्दी से बताओ, इंडसइंड बैंक के हेडक्वार्टर कहां पे। चलो जी, आंसर है इस क्वेश्चन का, इंडसइंड बैंक के हेडक्वार्टर पुणे में है, ठीक है, पुणे शहर में। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है, ठीक है, और महत्वपूर्ण है, ठीक है, महत्वपूर्ण है। एग्जैक्टली महाराष्ट्र नहीं लिखा हुआ तो पुणे मिल गया उसमें, ऑप्शन में थोड़ा मुश्किल कर दिया इसे, महाराष्ट्र ना देके पुणे लिखा है, क्योंकि मुंबई और पुणे में फिर बच्चा कंफ्यूज होता है, ठीक है। चलिए याद रखिएगा, एक और क्वेश्चन देखते हैं, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। सुबनसिरी डैम कहाँ पे लोकेटेड है, ठीक है, सुबनसिरी डैम कहाँ पे लोकेटेड है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बेटा, याद रखना इस क्वेश्चन का आंसर अरुणाचल प्रदेश। कारण क्या है अरुणाचल प्रदेश में होने का? सुबनसिरी जो है ना, सुबनसिरी हो गया, कमेंग हो गया, कमेंग, ये दोनों सहायक नदी है, कौन सी नदी की? ब्रह्मपुत्रा नदी की। किसकी? ब्रह्मपुत्रा नदी की, ब्रह्मपुत्रा नदी की। और ब्रह्मपुत्रा नदी अरुणाचल प्रदेश से ही संबंधित है, ठीक है, तो आंसर सुबनसिरी डैम का अरुणाचल प्रदेश होगा, ठीक है। बहुत महत्वपूर्ण सवाल है, पूछा जा सकता है आपसे, बहुत महत्वपूर्ण सवाल। हर एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है यार, जो छोटे छोटे आपके पेपर में कोई मुश्किल क्वेश्चन नहीं आता है, जो मैं यहां पे करा रहा हूं ना, this much is the level, इससे ज्यादा मुश्किल नहीं आता। बस एक टॉपिक जो मैं कराऊंगा ना वो ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा। चाहे मैं आपको आज फोर्ट का टॉपिक कराऊं आठ बजे, वो आप एक बारी आधे घंटे का टॉपिक देख लेना, सबसे ज्यादा काम आएगा आपको टॉपिक। जैसे अभी मैं बात करूं अरुण जेटली स्टेडियम कहां पे है? फिरोज शाह कोटला स्टेडियम का नाम बदल के न्यू दिल्ली में अरुण जेटली स्टेडियम नाम हो गया, ठीक है, आप सभी जानते हैं, तो न्यू दिल्ली इसका आंसर है, ठीक है, न्यू दिल्ली इसका आंसर अरुण जेटली स्टेडियम मतलब फिरोज शाह कोटला स्टेडियम न्यू दिल्ली में है, ठीक है। अब देखो, यह भी आपको क्वेश्चन में एक हिंट में दिया था, इंटरनेशनल वेट लिफ्टिंग फेडरेशन, है ना। चलो इस क्वेश्चन, अच्छा एक बार कमेंट बॉक्स पे लिखो क्या स्पीड सही है, थोड़ा धीरे करने की जरूरत तो नहीं है ना, मेरे हिसाब से जरूरत नहीं है, है ना। ज्यादातर किसी हर बच्चे को स्पीड ये पसंद आती है, इतनी स्पीड में पढ़ लेना चाहिए, ज्यादा बढ़िया रहता है। स्लो मोशन में पढ़ोगे तो थक जाओगे, नींद आएगी व्हाटसोएवर, है ना। स्पीड ओके है, येस और नो लिखिएगा एक बारी, आपके हिसाब से चलेंगे यार, येस और नो जल्दी से एक बारी, वैसे तो मेरे हिसाब से ओके है, ठीक है। वेट लिफ्टिंग, अब मैंने वेट लिफ्टिंग का बता रखा है, बुद्धापेस्ट इसका आंसर है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, है ना। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर है, सोल्व करो।
वल्लभ भाई पटेल चेस्ट इंस्टीट्यूट कहां पे है? बड़ा प्यारा क्वेश्चन, ठीक है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर है। मैं आपको स्पीड में क्यों कराता हूं कि आपका पेपर में भी स्पीड में ही आंसर आएगा। आपको वो हैबिट बनानी है कि पेपर में आप स्पीड में आंसर दे रहे हो। पेपर में आप 25 क्वेश्चन 8 मिनट में कर दो, इतनी कैपेसिटी होनी चाहिए आपकी, 8 मिनट, ठीक है। दिल्ली में है, बहुत फेमस है Patel chest institute. Patel chest location है स्पेसिफिक जहां पे इंस्टीट्यूट है पटेल चेस्ट, ठीक है, दिमाग पर रखिएगा। दिल्ली यूनिवर्सिटी का पटेल चेस्ट नहीं कह रहा मैं लेकिन, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, किश्तवाड़ नेशनल पार्क कहां पे है? एग्जैक्टली ये जम्मू कश्मीर की लोकेशन है, है ना, एग्जैक्टली ये जम्मू कश्मीर की लोकेशन है, तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। जम्मू कश्मीर की लोकेशन है तो आंसर किश्तवाड़ का जम्मू कश्मीर होगा। आंसर क्या है इस क्वेश्चन है? अच्छा, जैसे कहता है ना हमारे भारत का सबसे बड़ा नेशनल पार्क कौन सा, हम कहते हैं हेमिस। गलती से जम्मू कश्मीर मत लगा देना क्योंकि लद्दाख और ये दोनों डिवाइड हो चुके हैं, क्वेश्चन आते हैं उन पे भी, हेमिस पे भी। चलो एक और क्वेश्चन देखो, बगडोगरा एयरपोर्ट कौन सी स्टेट में है? कमेंट करिएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। बगडोगरा एयरपोर्ट कौन सी स्टेट में है, इस क्वेश्चन का आंसर बताइएगा सारे के सारे, ए टू जेड बच्चे आंसर बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करो। मैं टॉपिक का लिंक लगवा दूंगा, डोंट वरी, टॉपिक आपका जरूर होगा क्योंकि उसके बिना बात नहीं बनती यार, बिना टॉपिक के ना बात नहीं बनती, टॉपिक करना जरूरी हो जाता है, सबसे ज्यादा जरूरी है टॉपिक करना। चलो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, याद रखिएगा बगडोगरा कहां पे है? वेस्ट बंगाल में, ठीक है, वेस्ट बंगाल में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Domni is a folk dance, नया ना नया क्वेश्चन आप सभी के सामने। डोमनी फोक डांस है कहां का, बताइए, डोमनी फोक डांस है कहां का, जल्दी से बताइएगा। चलिए आंसर क्या है बेटा, याद रखना डोमनी कहां का फोक डांस है, आंसर है इस क्वेश्चन का वेस्ट बंगाल इसका आंसर है, ठीक है, याद रखना क्या आंसर, वेस्ट बंगाल इसका आंसर है। थोड़ा अच्छे क्वेश्चन आ रहे हैं अभी, जो मैंने आपको ये कराया ये भी वेस्ट बंगाल का था, इंपॉर्टेंट था, और ये भी वेस्ट बंगाल का इंपॉर्टेंट है, ठीक है, याद रखिए दोनों वेस्ट बंगाल के, ठीक है। वेस्ट बंगाल में भी चीजें जो है ना वो इंपॉर्टेंट है बेटा। वर्ल्ड अफेयर्स में क्या करना है, सीधा जैसे आज आपको मान लो लास्ट में 12 बजे से पहले फ्री टाइम मिलता है, वर्ल्ड अफेयर यूट्यूब पे सर्च करो, उसके वीडियो सेक्शन में जाओ और 12 मिनट की एक वीडियो होगी आज 29 जुलाई के नाम से, इधर लिखा होगा 29 जुलाई, देख लेना, 12 मिनट, जस्ट 12 मिनट देखो एक बारी कंटेंट, कहीं और करंट अफेयर पढ़ने का मन नहीं करेगा उसके बाद। एक बारी कंटेंट देख लो वर्ल्ड अफेयर्स पे जाके, जितना डिटेल में मैंने कराया हो नहीं पाएगा। Victoria is a capital which of the following country, answer है सियाचिन। वैसे विक्टोरिया डेजर्ट भी है, ऑस्ट्रेलिया में फेमस है, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, आ जंप बॉल ये खेल का टर्म है, किससे संबंधित है? कमेंट करिएगा किससे संबंधित, जल्दी से बताएं।
अगर मैं बात करूं, ठीक है, अगर मैं बात करूं जंप बॉल, यार बास्केटबॉल से संबंधित हो सकता है क्या? थोड़ा सोचो। हॉकी तो जंप बॉल नहीं होगी, फुटबॉल भी नहीं शायद। लेट्स सी, बास्केटबॉल इसका आंसर है, बच गए, ठीक है, बास्केटबॉल इसका आंसर है, जंप बॉल। क्यों बचे नहीं हैं? कल रात को आठ बजे टॉपिक कराया था स्पोर्ट्स टर्म, जो बच्चा इस क्लास में आया था ना कल रात को आठ बजे, उसको पता है ये बास्केटबॉल है, बचे नहीं, तुक्का नहीं है किसी तरीके का। सारे स्पोर्ट्स टर्म कल कराए थे, आज मैं सारे फेमस फोर्ट कराऊंगा। ये क्लास एंड होते ही आपकी क्लास दूसरी स्टार्ट होगी टॉपिक की, ठीक है। बताइएगा, Ankara, what is the currency of the country whose capital is Ankara? बड़ा सस्ता सवाल है, टर्की की बात कर रहा है, है ना। अब टर्की की बात कर रहा है तो आंसर क्या होगा बताइएगा, आंसर क्या होगा? टर्की की बात कर रहा है तो आंसर क्या होगा? जल्दी से कमेंट करिएगा बेटा, सेशन को लाइक करिएगा, जल्दी से कमेंट करिएगा, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। चलो जी, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? इस क्वेश्चन का आंसर है बेटा याद रखिएगा लायरा। किसकी बात हो रही है? टर्की देश की बात हो रही है, क्योंकि टर्की का कैपिटल है अंकारा और अंकारा की कर, और टर्की की करेंसी है लायरा, ठीक है। आसान है, ठीक है, बहुत आसान। चलो एक और क्वेश्चन देखो, headquarter of which of these organisation is located at France? अब बताओ फ्रांस में किसके हेडक्वार्टर है? भाई यूनिसेफ तो है नहीं, अभी पढ़े थे। ओपेक तो है नहीं, अभी पढ़े थे कि ओपेक कहां पे है। यूनिसेफ न्यूयॉर्क में है, ओपेक आपका वियना ऑस्ट्रिया में। एक बसता इंटरपोल, एक बसता एमनेस्टी इंटरनेशनल। अब बताइए आंसर क्या होगा, बताओ। अच्छा यही लिखा ना, हाँ बिल्कुल ठीक, इंटरपोल है। अब इसका कारण क्या है, क्योंकि एमनेस्टी इंटरनेशनल के हेडक्वार्टर कहाँ पे? लंदन में है, लंदन में है, यूके में, ठीक है, यूके में, लंदन में एमनेस्टी इंटरनेशनल के, इसलिए, ठीक है। इंटरपोल बसता फ्रांस, ठीक है, भूलना मत। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? National animal of Assam, Assam state का नेशनल एनिमल क्या है? बेटा सिंपल सा तरीका है इस क्लास में जुड़ने का, अगर आप डेली सात बजे जुड़ गए ना, मैं अश्योरिटी देता हूं कि आप एग्जैक्ट टाइम पे आओ, लेकिन ऐसा नहीं बीच में आ रहे हो, साठ क्वेश्चन छोड़ दोगे बीच में अगर आओगे तो। एग्जैक्ट सात बजे क्लास स्टार्ट हो जाती है ये, ठीक है, पूरा क्रैश कोर्स चल रहा है। पहली बार आए तो कल भी सात बजे wifistudy सर्च करना है, सिंपल सा काम, यूट्यूब पे wifistudy यूट्यूब चैनल सर्च करना, सात बजे एग्जैक्टली मेरी क्लास पक्का मिलेगी। आंसर इसका क्या है? असम का एनिमल रेहोनोस है। क्यों? कारण क्या है? काजीरंगा में, काजीरंगा जो है, ठीक है, आप सभी जानते हैं, वहां पे सबसे इंपॉर्टेंट रेहोनोस है और वही असम का स्टेट कैपिटल भी है, ठीक है। बड़ा आसान क्वेश्चन। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, बारहसिंगा नहीं है। नेशनल टेक्नोलॉजी डे किस दिन मनाया था बताइए?
बताइए बेटा, नेशनल टेक्नोलॉजी डे किस दिन ऑब्जर्व किया जाता है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिएगा। हर एक बच्चा बताओ आंसर क्या है इस क्वेश्चन का कि नेशनल टेक्नोलॉजी डे किस दिन ऑब्जर्व किया जाता है। चलो जी आंसर क्या है बेटा, याद रखना इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, 11 मई को। किस दिन? 11 मई को नेशनल टेक्नोलॉजी डे ऑब्जर्व किया जाता है। ठीक है, एक और क्वेश्चन देखिएगा, नेलापतु बर्ड सेंचुरी कहाँ पे है? नेलापतु बर्ड सेंचुरी कहाँ पे है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ठीक है बताइए, नेलापतु बर्ड सेंचुरी कहाँ पे, इस क्वेश्चन का आंसर बताओ, सोल्व करो सारे के सारे। चलिए दोस्तों आंसर क्या, अगर मैं बात करूं नेलापतु बर्ड सेंचुरी कहाँ पे है, याद रखना आंध्र प्रदेश में। कहाँ पे? आंध्र प्रदेश में। बहुत महत्वपूर्ण सवाल है, ठीक है, थोड़ा सा मुश्किल भी है लेकिन महत्वपूर्ण भी है, ठीक है, मुश्किल है लेकिन महत्वपूर्ण है। एक और क्वेश्चन देखो, बताओ शेर ए कश्मीर किसे कहा जाता है? बताएगा कोई? शेर ए कश्मीर किसे कहा जाता है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, सोल्व करो। थोड़ा मुश्किल क्वेश्चन हो गया, शेर ए कश्मीर। ठीक है बेटा, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? इस क्वेश्चन का आंसर है शेख मोहम्मद अब्दुल्ला। ठीक है, क्या? शेख मोहम्मद अब्दुल्ला। बहुत महत्वपूर्ण सवाल। एक और क्वेश्चन देखो, बताओ अरमबाग, अच्छा अरमबाग जो है कहाँ पे, अरामबाग जो है ये कहाँ पे है? कमेंट करिएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। चलो बड़ा प्यारा क्वेश्चन, आरामबाग कहाँ पे है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? उत्तर प्रदेश इसका आंसर है। क्या है इस क्वेश्चन का आंसर? उत्तर प्रदेश इसका आंसर है। बहुत प्यारा क्वेश्चन और आसान भी है, कोई ज्यादा मुश्किल नहीं है। कविता चहल किससे, देखो ओलंपिक चल रहा है, बड़े फेमस खिलाड़ी होंगे ना, उनके नाम पता होने चाहिए, वो किस खेल से संबंधित है ये भी पता होना चाहिए, और ये जरूरी है आपके लिए। पेपर में एक इस पैटर्न का क्वेश्चन अब जरूर आने लग गया कि कौन सा खिलाड़ी किस खेल से संबंधित है। जैसे कविता चहल जो है बॉक्सिंग से संबंधित है, ठीक है, जैसे कविता चहल जो है किससे संबंधित है? बॉक्सिंग से संबंधित है। बहुत महत्वपूर्ण सवाल है, ठीक है, है ना। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए Kheerganga national park, Kheerganga national park जो है कहां पे? मुश्किल क्वेश्चन थोड़ा सा, ठीक है, खीरगंगा नेशनल पार्क कहां पर है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ठीक है, आंसर बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से सोल्व करना सारे के सारे, कमेंट करना सारे के सारे, है ना। खीरगंगा नेशनल पार्क कहां पे, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलो दोस्तों आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? बेटा टॉपिक का लिंक जो ऊपर दे रखा है ना, जब मैं कहूंगा ना आपको लिंक को ओपन करने के लिए तब करना, सो that कि आप मेरे साथ क्लास में पहुंच सको और हम कंटिन्यूएशन में टॉपिक खत्म कर दें। 20-30 मिनट लूंगा, टॉपिक पूरा हो जाएगा कवर, और फ्री ऑफ कॉस्ट क्लास होगी। खीरगंगा अगर मैं बात करूं तो हिमाचल प्रदेश में है, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखो, आसान, ठीक है, आसन कह लो या आसान कह लो, कंजर्वेशन रिजर्व कहां पे? नेशनल पार्क के बहुत क्वेश्चन आते हैं, सेंचुरी के बहुत क्वेश्चन आते हैं, लेकिन कंजर्वेशन रिजर्व के क्वेश्चन रेयर आते हैं, लेकिन मे भी आ जाए, ठीक है। आसान संरक्षण जो रिजर्व है, ये कंजर्वेशन रिजर्व है, ये कहां पे लोकेटेड है? थोड़ा सा ऐसा क्वेश्चन है मुश्किल, नाम आसान है लेकिन क्वेश्चन मुश्किल है, ठीक है। बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। चलो जी आंसर है इस क्वेश्चन का, याद रखिएगा देहरादून इसका आंसर है। क्या है आंसर? देहरादून इसका आंसर है। बहुत महत्वपूर्ण सवाल, क्या आंसर है बेटा? याद रखिएगा देहरादून इसका आंसर है, बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण सवाल है, ठीक है। चलिए बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? देहरादून इसका आंसर। चलो जी आंसर है इसका देहरादून। एक और क्वेश्चन देखते हैं, बताइए क्वालिटी फॉल जो है, ठीक है, क्वालिटी फॉल कहां पे लोकेटेड है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बेटा? जल्दी से बताइएगा क्वालिटी फॉल कहां पे लोकेटेड है, इस क्वेश्चन का क्या आंसर है? बड़े प्यारे क्वेश्चन में से एक पूछा जा सकता है, इस क्वेश्चन का आंसर बताओ, ठीक है। चलो आंसर है इस क्वेश्चन का, क्वालिटी फॉल कहां पे है? ठीक है, मध्य प्रदेश में। कहां पे? मध्य प्रदेश में है बेटा। करिश्मा और सभी बच्चे जितने भी है ना, मैं सभी का रिप्लाई दूंगा। आपका जो भी डाउट होगा, अभी आप इसके जस्ट बाद Unacademy क्लास होगी उसमें आ जाना, लास्ट में 10 मिनट उसमें डाउट सेशन भी होता है, टॉपिक भी पूरा होता है और फ्री ऑफ कॉस्ट क्लास है, लिंक दे रखा है, डायरेक्ट जुड़िएगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। Sanjay Gandhi thermal power station कहां पे लोकेटेड है? कौन सी स्टेट में Sanjay Gandhi thermal power station located है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। Sanjay Gandhi thermal power station कहां पे लोकेटेड है? आंसर है मध्य प्रदेश में, ठीक है, मध्य प्रदेश में। जैसे इंदिरा गांधी जी के ऊपर, राजीव गांधी, संजय गांधी, इन दोनों के ऊपर इन सवाल आते हैं, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है। कोस्टा रिका जो है, कैपिटल और करेंसी दोनों बताओ। कोस्टा रिका कैपिटल और करेंसी दोनों बताओ, सारे के सारे। कोस्टा रिका कैपिटल और करेंसी दोनों बताओ, हर एक बच्चा, ठीक है। बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, बहुत प्यारा क्वेश्चन है यार ये। चलिए बेटा आंसर क्या है? कोस्टा रिका कैपिटल और करेंसी क्या है? सैन जोस एंड कोलन। क्या? सैन जोस एंड कोलन है। मुश्किल थोड़ा सा क्वेश्चन था ये, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए। त्रिचुपल्ली इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहां पे, कमेंट करिएगा, where is Tiruchirappalli international airport? बताओ आंसर क्या है, त्रिचुपल्ली इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहां पे?
ठीक है, चलो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का बेटा, याद रखना इस क्वेश्चन का आंसर है तमिलनाडु। तमिलनाडु इस क्वेश्चन का आंसर बहुत प्यारे क्वेश्चन में से एक है, ठीक है, बहुत प्यारे क्वेश्चन में से एक है, ठीक है, पूछा जा सकता है, बहुत प्यारे क्वेश्चन में से एक है। ट्रिचिपुल्ली ना, मैं आपको बताऊं, ये ना कोई क्वेश्चन मुश्किल नहीं होता इनमें से, क्यों? क्योंकि ट्रिचिपुल्ली तो फेमस लोकेशन है, ठीक है, तमिलनाडु की फेमस इन्नौर अगर पूछा है तो ऑब्वियसली यार तमिलनाडु में तो आंसर तो तमिलनाडु हो गई, ठीक है, तो जो लोकेशन फेमस है उस पर तो दिक्कत होनी ही नहीं चाहिए, लोकेशन फेमस है तो दिक्कत होनी नहीं चाहिए। दस बजे वाली Unacademy की क्लास लूसेंट की जरूर देखा करो। अभी मैं आपको जो लिंक दे दिया ना वहीं से आप मुझसे जुड़ सकते हो, उसके बाद आपको जुड़ने का मौका नहीं मिलता है। फ्री क्लासेस में भी आप जुड़ सकते हो। पंथी डांस कौन सी स्टेट का डांस है, जल्दी से बताएगा, पंथी डांस जो है कौन सी स्टेट का डांस है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? पंथी डांस जो है कौन सी स्टेट का डांस है, कमेंट करिएगा सारे के सारे, है ना। सर जीएस की क्लास कब होती है? बेटा जीएस की हो रही है क्लास तो, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ इसका आंसर है, ठीक है। पंथी रिवोल्ट भी आपने सुना होगा, ठीक है। चलो एक और क्वेश्चन देखो, सोल्व करते हैं। पंजाब एंड सिंध बैंक, वैसे ना ज्यादातर जहां पे मैं आपको एक हिंट देता हूं, जैसे न्यू दे जो पंजाब नेशनल बैंक है पीएनबी, ज्यादातर ऐसा होता है कि जहां पे पंजाब लिखा होता है ना उसके हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में होते हैं, ज्यादातर ऐसा ही होता है। ये चीट कोड समझो या व्हाटसोएवर, जहां पे पंजाब लिखा होता है ना वहां पे हेडक्वार्टर ना न्यू दिल्ली में ही होते हैं। बाकी आप बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, क्या यहां पे भी आंसर न्यू दिल्ली है? क्या यहां पे भी आंसर न्यू दिल्ली है? चलो बेटा याद रखना आंसर यहां पे भी न्यू दिल्ली है। चीट कोड हमारे वाले काम आते हैं तो हम बता दें, मैं कहता हूं ना इंडियन जहां पे आगे लिखा हो वो बैंक चेन्नई में है, ठीक है। पंजाब जहां पे लिखा हो आगे वो बैंक दिल्ली में है, याद रखना। चीट कोड है, जरूरी है, याद करने हैं आपको, ठीक है। चलो एक और क्वेश्चन देखिए, पाटलिपुत्र स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स स्टेडियम कहां पे लोकेटेड है? बताओ। पाटलिपुत्र जो है स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स, अब ये पाटलिपुत्र कोई दिक्कत की बात है क्या? पाटलिपुत्र कोई दिक्कत की बात है? मेरे हिसाब से तो नहीं है, लोकेशन है सीधा, है ना, बिहार, कोई दिक्कत ही नहीं जब लोकेशन ही बिहार है। चलो एक और क्वेश्चन देखो, बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या। हम जो इधर पढ़ रहे हैं ना सात बजे, आप बस मेरे को एक बार कमेंट बॉक्स पे ये बताओ कौन कौन सा बच्चा मेहनत करके कल भी सात बजे सीधा wifistudy सर्च करके जुड़ेगा, नोटिफिकेशन का इंतजार नहीं करेगा, खुद wifistudy एग्जैक्टली सात बजे सर्च करके कौन आने वाला है, यस और नो। एक सवाल मैं लास्ट में जरूर पूछता हूं सो डेट कि आपकी खुद की कंटिन्यूटी बनी रहे, आपको खुद को एफर्ट करने का हो मन में कि यार हाँ wifistudy सर्च करूंगा सात बजे सर की क्लास मिल जाएगी, मैं उस क्लास का हिस्सा बन जाऊंगा। यस और नो कमेंट करिएगा सारे के सारे एक बारी। चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? खुटघाट जो है छत्तीसगढ़ में जैसे पंथी डांस है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, तलगाड़ी, फेमस है ये तलगाड़ी, तो फेमस फोक डांस है, बताइए कौन सी स्टेट का है? बताइए तलगाड़ी कौन सी स्टेट का फोक डांस है? वैसे कल आपको दोपहर को दो बजे भी थोड़ी मेहनत करनी पड़ सकती है, कारण क्या है कि दोपहर को मैं आपको सीएचएसएल का क्वेश्चन पेपर भी कराऊंगा और अवार्ड्स एंड ऑनर्स लेटेस्ट सारे करा दूंगा। बाकी आप सात बजे तो खैर आना ही आना, सात बजे तो ये फिक्स है अपनी, ये क्लास तो फिक्स है अपनी, शेड्यूल्ड क्लास है डेली, आज की भी लग, कल की भी लग चुकी है अभी। गोवा इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिए, अ सुटेबल बॉय बहुत फेमस किताब और ऑथर कौन है? जल्दी से, बड़ा फेमस नाम है ये, बहुत फेमस नाम है अ सुटेबल बॉय, बताइए आंसर क्या होगा? सुटेबल बॉय जो है इस किताब के ऑथर कौन है, इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। Who is the author of this book? चलो बेटा याद रखना, सुटेबल बॉय ऑथर कौन है याद रखिएगा हमेशा, बहुत इजी है, विक्रम सेठ इसका आंसर बहुत इजी। अगर रस्किन बॉन्ड है, चेतन भगत है, ये सब सवाल इनके सवाल आते हैं तो बहुत इंपॉर्टेंट ही समझ लो, ठीक है, पता होने चाहिए, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखो बताओ, ठीक है, दोलू कुंतिया एक डांस है, ड्रम डांस कहते हैं, ये किस स्टेट का ड्रम डांस है? जल्दी से बताइए। अभी आपको इसके बाद बस ऊपर वाला लिंक ओपन करना है, कंटिन्यूटी बनानी है। कितने मिनट के लिए? सिर्फ तीस मिनट के लिए और कंटिन्यूटी बनाओ, आपको फायदा बहुत होगा। वर्ल्ड अफेयर्स फिर उसके बाद सर्च कर लेना, ठीक है। यही टाइम है सात से नौ बजे तक ना एक प्राइम टाइम होता है अच्छी जीके की तैयारी करने का, ठीक है। चलिए पीडीएफ कमेंट बॉक्स पे आ जाएगी, जितने में आप उस क्लास में जुड़ेंगे कर्नाटका उतने में आ जाएगी, ठीक है। बताइए राजगोपाल स्वामी टेम्पल सिचुएटेड है कौन सी स्टेट में? कमेंट करिएगा राजगोपाल स्वामी टेम्पल जो है ये कौन सी स्टेट में सिचुएटेड है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? सोल्व करो जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। राजगोपाल स्वामी जो टेम्पल है ये कौन सी स्टेट में सिचुएटेड है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलो आंसर है बेटा याद रखना, इस क्वेश्चन का आंसर है तमिलनाडु, ठीक है, तमिलनाडु इसका आंसर है। बहुत महत्वपूर्ण सवाल है, पूछा जा सकता है। चलो एक और क्वेश्चन देखो बताओ, ये एक आयुर्वेदिक, ठीक है, ब्रेंस ब्रेंका आयुर्वेदिक बोटेनिकल गार्डन है, कहाँ पे है? कमेंट करो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है। ये आयुर्वेदिक बोटेनिकल गार्डन कहाँ पे? थोड़ा सा मुश्किल क्वेश्चन हो गया, नहीं पढ़ा होगा किसी ने भी, है ना, कहीं पे भी नहीं पढ़ा होगा आपने। We are almost going to end this session and हम उसी के इसके जस्ट बाद ही स्टार्ट कर देंगे, लिंक ओपन करना आपको, ठीक है। चलिए तो ये सेकंड लास्ट क्वेश्चन है, आंसर है इस क्वेश्चन का गोवा, ठीक है, आंसर है इस क्वेश्चन का गोवा। ये बताओ final question, final question millennium city India की किसे कहते हैं बताइए। इसके बाद आपको सीधा लिंक ओपन करना है फेमस फोर्ट्स का, ऊपर जो चैट बॉक्स पे लिंक दे रखा है ना वो ओपन कर लेना। अगर एंट्री कोड मांगता है तो लाइव अमन रेफर कोड है, एंट्री कोड क्या है, लाइव अमन एंट्री कोड है, फ्री ऑफ कॉस्ट जुड़ने के लिए, ठीक है। और सात बजे क्लास डेली। आंसर है गुरुग्राम, बेटा ये क्लास अब सात बजे डेली देखो, ठीक है। ऊपर वाला लिंक ओपन करो, ये क्लास सात बजे की होगी, हमने कंप्लीट कर लिया, पीडीएफ कमेंट बॉक्स पे आ जाएगी, उसकी टेंशन मत लेना। कभी थ्योरी पढ़नी हो यूट्यूब पे इंडियन पॉलिटी सर्च करना, ऐसा थंबनेल मिलेगा, पूरी थ्योरी कर सकते हो, ठीक है। एक बार सर्च कर लेना, काम आएगी, ठीक है, जितने बच्चे देख रहे हैं। चलिए तो सात बजे डेली पढ़ो, एग्जैक्ट सेवन पीएम की टाइमिंग पे wifistudy पे आओ, सर्च करके wifistudy, और डेली 120 क्वेश्चन उठाओ पीडीएफ के साथ। ऊपर लिंक दे रखा है, टॉपिक पढ़ेंगे। इस टॉपिक में अगर आप एक बार ही जुड़ गए ना, मैं अश्योरिटी देता हूं, इसके बाद कहीं पे किले पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, सारे फोर्ट्स एक जगह और 30 मिनट में। लिंक ओपन कर लो, मैं 5 मिनट में क्लास स्टार्ट कर रहा हूं, क्योंकि बस स्टूडियो एंड करूंगा, बंद करूंगा तो आपका 5 मिनट लग ही जाएंगे उतने में। लिंक सारे इतनी देर ओपन कर लो। वर्ल्ड अफेयर्स पे वीडियो देखना आपके लिए सबसे ज्यादा फायदेमंद रहेगा। वर्ल्ड अफेयर यूट्यूब पे सर्च करना आज रात को 12 बजे से पहले कभी भी, उसके वीडियो सेक्शन में जाके आज की 29 जुलाई की करंट अफेयर सारे एक बार देखना, सबसे अलग करंट अफेयर मिलेंगे आपको, सबसे अलग और सबसे इंपॉर्टेंट। भूलना मत, वर्ल्ड अफेयर्स पे करंट अफेयर देखना। प्लस कोर्सेज के ये रेफर कोड यूज करना है बेटा, फ्री क्लासेस को भी ओपन करने के लिए live Aman refer code use करना है ओपन करने के लिए, ठीक है। ओपन कर लो, लिंक को ऊपर चैट बॉक्स पे दे रखा है। मैं प्लस कोर्सेज में आपको पढ़ाता हूँ, प्लस कोर्सेज में आपको कंप्लीट डिटेल में मैं आपको थ्योरी पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। डिटेल थ्योरी मिलेगी आपको हर सब्जेक्ट की एक ही रेफर कोड पे, लाइव अमन पे। This is the only point जहां से आप जुड़ सकते हो Unacademy पे। एसएससी गोल सिलेक्ट करना है, गेट सब्सक्रिप्शन में क्लिक करना है। जब रेफर कोड लाइव अमन लगाओगे तो डिस्काउंट हो जाएंगे सारे, ऑफर्स मिल जाएंगे सारे, और फिर मंथ सिलेक्ट करना है। सभी टीचर का सब्सक्रिप्शन एक ही पे होगा, लाइव अमन पे, ठीक है, लगाते ही मिल जाएगा। इसी रेफर कोड से आप ऊपर का लिंक ओपन कर सकते हो। पांच मिनट में मैं क्लास स्टार्ट करूंगा आपकी, जो कि आपको बहुत ज्यादा बेनिफिट देगी किसमें, ठीक है, आगे प्रिपरेशन करने में। टॉपिक आप ओपन कर लीजिए सारे के सारे, ठीक है। मिलते हैं आपसे सात बजे, डेली क्लास देखो wifistudy, फिक्स टाइमिंग है, ठीक है। ओके भाई, सभी को मिलते हैं। सेशन को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, सारे के सारे ओपन कर लो क्लास को, ऊपर लिंक को, सो that मैं सेशन को एंड कर सकूं। सेशन को लाइक कर दीजिएगा सारे। पीडीएफ मिल जाएगी बेटा, जितनी देर में आप वो क्लास करोगे ना आधे घंटे की, उतने पीडीएफ।